नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, बिहार बोर्ड के द्वारा जो है दो अपडेट निकल के आ रहे हैं। दोनों अपडेट के बारे में आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि बिहार से आप सभी जानते हैं कि इंटर में एडमिशन लेने के लिए जो है फॉर्म यहाँ पे फिल आउट किए जा रहे हैं। तो अगर आपने फॉर्म को फिल आउट कर लिया है या फिर आपने फॉर्म को अभी तक फिल आउट नहीं भी किया हुआ है, तो दोनों के लिए जो है दो अपडेट आए हुए हैं। तो दोनों अपडेट के बारे में हम बात करेंगे। जो पहला अपडेट होगा वो जो है इसका लास्ट डेट के रिगार्डिंग अपडेट होगा कि कब तक फॉर्म फिल किया जाएगा, और दूसरा अपडेट जो होगा सभी को जो है इस तरह का मैसेज मिल रहा है, तो इस मैसेज का मतलब क्या है, आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, इसके रिगार्डिंग भी हम जानकारी देने जा रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखिएगा, और वीडियो अच्छा लगे तो भाई को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करिएगा। देखिए, सबसे पहले हम इसके लास्ट डेट के रिगार्डिंग बात कर लेते हैं। तो आप सभी भली भांति जानते हैं कि सत्रह मई से जो है इसका फॉर्म स्टार्ट हुआ, छब्बीस मई तक जो है फॉर्म फिल आउट हुआ। बीच में सर्वर खराबी के चलते जो है एप्लीकेशन को छब्बीस मई को ही क्लोज कर दिया गया और कहा गया कि अब जो फॉर्म है एक जून से लेकर सात जून के बीच में फिल होगा। तो आप सभी भली भांति जानते हैं कि एक जून से जो है फॉर्म यहाँ पे स्टार्ट नहीं हुआ, दो तीन जून से स्टार्ट हुआ, उसके बाद फॉर्म फिल आउट हो रहे हैं। आप फॉर्म फिल किए होंगे और अभी तक आपने फॉर्म फिल आउट नहीं किया हुआ है, तो अब जो है सात दिन इसका जो डेट है ऑफिशियल सूचना के माध्यम से जानकारी देकर यहाँ पे बढ़ा दी गई है। क्योंकि इससे पहले भी मैंने वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे ही दिया था कि बिहार बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं श्री आनंद किशोर जी, उनके द्वारा साफ साफ कह दिया गया था कि सात दिन जो है और मौका यहाँ पे मिलेगा। तो अभी जो है बिहार बोर्ड के द्वारा देख सकते हैं कि यहाँ पे नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है और कहा गया है कि अभी तक आपने फॉर्म को फिल आउट नहीं किया हुआ है तो आपको जो है सात दिन का मौका मिल रहा है। साथ ही साथ आपने फॉर्म को फिल आउट किया हुआ है, किसी प्रकार का कोई मिस्टेक है, दिक्कत है, तो वो भी आप सही कर सकते हैं इस डेट में। तो अब जो है सात दिन का मौका आपको मिल गया है, तो यानी कि चौदह जून तक जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी समस्या नहीं होने वाला है। तो अगर आपने फॉर्म को फिल आउट नहीं किया हुआ है तो आपके लिए बहुत ही अच्छा न्यूज़ है। और साथ ही साथ आपने फॉर्म को फिल आउट किया हुआ है बट आपका पेमेंट सही से नहीं हुआ है, पेमेंट फेल हो गया है या फिर कोई भी प्रॉब्लम है, तो आपके लिए भी बहुत ही अच्छा न्यूज़ यहाँ पे निकल के आ रहा है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि इस तरह का जो मैसेज है ऑलमोस्ट सभी को देखने को मिल रहा है। तो आप में से काफ़ी सारे लोग जो है ये मैसेज हमारे पास भेज रहे हैं कि आखिर इसका मतलब क्या है। तो मैसेज में साफ साफ लिखा हुआ है, बताने वाली तो कोई बात नहीं है, लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोग पूछे हैं तो सोचा कि चलिए वीडियो के माध्यम से इसकी जानकारी हम दे देते हैं। तो मैसेज अगर आपके सामने इस तरह से आया होगा तो समझिए कि आपका जो है फॉर्म फिल आउट हुआ है और यहाँ पे डेट भी दिया गया है कि सत्रह से लेकर छब्बीस मई के बीच में आपने फॉर्म को फिल आउट किया हुआ है। तो एक बार जो है उसकी जानकारी आप चेक कर लें कि जो भी जानकारी है वो अपनी जगह पे सही है कि नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि फॉर्म में आप डेट ऑफ बर्थ, फ़ोटो कुछ अलग डाले थे और आपको जो है बाद में कुछ अलग यहाँ पे दिखाया गया था, तो इसीलिए जो है मैसेज यहाँ पे आ रहा है। अगर आपने अपडेट कर लिया है तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर आपने अभी तक लॉगिन करके जानकारी को चेकआउट नहीं किया हुआ है, अपडेट नहीं किया हुआ है, तो प्लीज़ लॉगिन करके अपडेट कर सकते हैं। इसमें दो तरीका है। पहला जो इसका जो मोबाइल एप्लीकेशन है उसके माध्यम से आप लॉगिन करके जो जानकारी को चेक करके अपडेट कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये है कि आप इसके पोर्टल पर जाकर वहाँ भी लॉगिन करके अपनी जानकारी को चेक कर सकते हैं और उसमें किसी प्रकार का फ़ोटो, डेट ऑफ बर्थ या फिर आपने जो भी कॉलेज का प्रेफरेंस दिया हुआ है वो नहीं दिखा रहा है तो उसको आप अपडेट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद भी काम हो जा रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये जो है दो मैंने अपडेट आपको बताया, आपको एक कर लेना है। साथ ही साथ आपका पेमेंट नहीं हुआ है, अगर आधार ऑलरेडी एग्जिट दिखा रहा है तो उसके रिगार्डिंग तो अभी कोई अपडेट हम नहीं बता सकते हैं, क्योंकि इसके बारे में अभी कोई जानकारी हम हासिल नहीं किए हुए हैं। अगर आप में से कुछ लोग हमें डाटा देते तो देखते कि हाँ आखिर क्यों उनका जो है आधार ऑलरेडी एग्जिट दिखा रहा है। तो उसमें आपको करना क्या है, आधार नंबर छोड़ के फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। आपके पास फ़िलहाल यही सोल्यूशन मेरे हिसाब से आपको मतलब आ, मैं मैं जहाँ तक समझता हूँ कि आप आधार नंबर को छोड़कर वहाँ पे टिक कर देंगे और आधार नंबर को छोड़कर जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोगों का जो ये भी कमेंट देखने को हमें मिल रहा है। तो ये जो है छोटा सा अपडेट था जो मैं आपको बताना चाह रहा था। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और भाई को सोशल मीडिया पर साथ नहीं जुड़े हुए हैं तो प्लीज़ जाकर वहाँ पर जुड़ जाइएगा। Thank you very much.